Solve the differential equation dy by dx is equal to x minus y minus one upon x plus y plus three. तो इसमें हम यहाँ सबसे पहले क्या करेंगे, x की जगह हम x dash plus h लेंगे और y की जगह y dash plus k लेंगे। Putting x is equal to x dash plus h, y is equal to y dash plus k and and dy by dx is equal to dy dash by dx dash। इस इक्वेशन में हम x की जगह x dash plus h put करेंगे, y की जगह y dash plus k और dy by dx की जगह dy dash by dx dash put करेंगे। तब यह इक्वेशन क्या बन जाएगा, dy dash by dx dash is equal to, यहाँ x की जगह क्या आ जाएगा, x dash plus h minus y की जगह जब हम y dash plus k रखेंगे और ब्रैकेट को हम हटाएंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, minus y dash minus k minus one पूरा में बाई, फिर यहाँ पर हो जाएगा x dash plus h plus y dash plus k, फिर यहाँ प्लस थ्री। अब इसके बाद हम यहाँ पर आगे का स्टेप लेते हैं, d y dash by d x dash is equal to x dash minus y dash फिर plus h minus k minus one by, फिर यहाँ x dash plus y dash और क्या बचा, h plus k plus three बचा। इसके बाद हम क्या करते हैं, हम इसे होमोजीनियस इक्वेशन में चेंज करते हैं। इसके लिए हमें ये h minus k minus one को जीरो के इक्वल लेना होगा, इसी तरह से h plus k plus three को भी जीरो के इक्वल लेना होगा। तो यहाँ taking h minus k minus one is equal to zero which implies that h minus k is equal to one, equation one, and and h plus k plus three is equal to zero which implies that h plus k is equal to minus three, equation number two. तो जब हम यहाँ h minus k minus one is equal to zero और h plus k plus three is equal to zero लेते हैं तो यह इक्वेशन क्या हो जाता है, d y dash by d x dash is equal to x dash minus y dash by x dash plus y dash, क्योंकि यह हिसाब जीरो के इक्वल हो गया इसलिए सिर्फ यही बचेगा। अब हम यहाँ क्या करते हैं, चूँकि यह होमोजीनियस इक्वेशन हो गया इसलिए हम इसे अब इस तरह से सॉल्व करेंगे, putting y dash is equal to v x dash. ये पुट करने पर हमें यहाँ क्या करना होगा, आ, हम पहले इसका ये कर लेते हैं, डिफ्रेंशिएशन कर लेते हैं with respect to x dash. D y dash by d x dash is equal to, इसका डी वाई डी एक्स करेंगे तो क्या हो जाएगा हमें यहाँ पर v plus x dash d v by d x dash हो जाएगा। तो इस d y dash by d x dash का मान को हम यहाँ पर इसमें पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, यह v plus x dash d v by d x dash is equal to, यहाँ पर x dash minus y dash की जगह we x dash ले लेंगे बाई, इसी तरह से नीचे में भी एक्स डैश प्लस वाई की जगह we x dash ले लेंगे, क्योंकि हम यहाँ y dash is equal to क्या लिए हैं, we x dash. अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ v plus x dash d v by d x dash is equal to x dash x dash दोनों में से निकलेगा, इसी तरह से यहाँ भी निकलेगा तो x dash x dash cancel हो जाएगा, तो क्या बचेगा one minus v by one plus v। अब हम इस v को राइट साइड में ले आते हैं, यहाँ क्या हो जाएगा x dash d v by d x dash is equal to one minus v by one plus v। इस v को राइट साइड में लाएंगे तो माइनस we हो जाएगा। इसके बाद हम क्या करते हैं, x dash x dash d v by d x dash is equal to L C M में क्या हो जाएगा वन प्लस we होगा, और ऊपर में one minus v minus one plus v को जब हम माइनस we से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus v minus v square हो जाएगा। तो अब यहाँ पर x dash x dash d v by d x dash is equal to हो जाएगा one minus two v minus v square by one plus v। अब हम यहाँ क्या करते हैं, v plus one को इधर कोना कोनी ले चलते हैं, यहाँ हो जाएगा v plus one by one minus two v minus v square is equal to, और यहाँ पर क्या आ जाएगा डी we D we और इधर d x dash by x dash. तो अब यहाँ पर हम लिखेंगे v plus one d v by minus common निकाल लेते हैं, नीचे में माइनस कॉमन निकालेंगे तो जिसमें जिसमें माइनस का साइन लगाया वह प्लस हो जाएगा, यहाँ प्लस टू भी और जिसके साथ प्लस था वह माइनस हो जाएगा, is equal to d x dash by x dash. अब हम यहाँ पर आ, इसे पॉजिटिव बना देते हैं और इसे निगेटिव, मतलब इस साइन को हम इधर ले लेते हैं। V plus one into d v by v square plus two v minus one is equal to minus d x dash by x dash. अब हम क्या करते हैं, v plus one d v by इस v square plus two v minus one को हम इस तरह से लिख सकते हैं, v plus one का whole square minus two is equal to minus d x dash by x dash. अब दोनों तरफ इंटीग्रेशन करते हैं। इंटीग्रेशन करेंगे v plus one by v plus one का whole square minus two d v is equal to minus integration d x dash by x dash. अब यहाँ पर हम v plus one whole square minus two की जगह u लेते हैं, one whole square minus two is equal to u। तो यह क्या हो जाएगा, v के रेस्पेक्ट में दोनों तरफ डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हमें मिलेगा two into v plus one is equal to d u by d v। फिर यहाँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो यहाँ हो जाएगा two into v plus one into d v is equal to d u। तो इस तरह से v plus one d v is equal to हमें क्या प्राप्त होगा, डी you by two. अब इस मान को हम यहाँ पर इसमें पुट करेंगे तो हो जाएगा so integration v plus one d v का value d u by two और इसे क्या माना है हमने, u माना है, तो यहाँ u is equal to यहाँ minus integration d x dash by x dash क्या हो जाएगा, लॉग एक्स डैश प्लस हम यहाँ पर कांस्टेंट को यहाँ लॉग सी वन के रूप में ले लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ वन बाई टू बाहर आ जाएगा तो integration d u by d d u by u क्या हो जाएगा, l n of u is equal to, अब माइनस लॉग एक्स डैश को हम log one by x dash लिख सकते हैं, फिर प्लस लॉग सी वन। तो अब यहाँ हो जाएगा one by two l n of u is equal to, यहाँ पर भी हम एल एन ही हम यहाँ यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा एल एन ऑफ क्या, l n of m plus l n of n क्या हो जाएगा, l n of m into n, यानी कि c one by x dash, ठीक है। अब ये टू क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं तो यहाँ हो जाएगा l n of u is equal to two into l n of c one by x dash. तो अब यहाँ क्या होगा, हमें L N of u is equal to L N of, यहाँ पर चूंकि हमें क्या दिया हुआ था two L N of c one c one by x dash, तो ये टू जो है इस पर होल स्क्वायर के रूप में आ जाएगा c one by x dash पर, यहाँ हो जाएगा L N of c one by x dash पर होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा L N of u is equal to L N of क्या c one square by x dash का स्क्वायर। तो अब यहाँ पर दोनों तरफ L N L N cancel हो जाएगा, तो u is equal to क्या c one square by x dash का स्क्वायर। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हो जाएगा x dash का square into u is equal to c one square. तो यहाँ पर अब हम x dash square into u, u किसे माना गया था, u हमने माना था v plus one का होल स्क्वायर माइनस टू को, v plus one का whole square minus two is equal to, हम सी वन स्क्वायर को यहाँ क्या ले लेते हैं c, यहाँ c is equal to c one square. तो अब यहाँ पर x dash whole square, यहाँ v plus one का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, इसे अगर हम तोड़ेंगे तो हमें यह हो जाएगा v square plus two v और minus one is equal to c। फिर यहाँ पर x dash का होल स्क्वायर, अब इस पर हम v की जगह मान पुट करेंगे, v बराबर क्या हो जाएगा y dash by x dash, इस पर होल स्क्वायर फिर plus two y dash by x dash minus one is equal to c। X dash का होल स्क्वायर, यहाँ भी एल सी एम लेंगे तो हमें क्या आएगा, एल सी एम में एक्स डैश का होल स्क्वायर ही आएगा, यहाँ वाई डैश का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा two x dash y dash minus यहाँ हो जाएगा x dash square is equal to c। ये दोनों कैंसिल हो जाएगा तो हमें क्या बच रहा है वाई डैश का whole square plus two x dash y dash minus x dash का whole square is equal to c। अब हम यहाँ पर वाई डैश और एक्स डैश की जगह एक्स और वाई इसका मान पुट करेंगे, ठीक है। तो इसका मान पुट करने से पहले हमें यहाँ पर इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना होगा।
इक्वेशन वन और इक्वेशन टू हम यहाँ लिखेंगे, हम इसे इक्वेशन थ्री कर देते हैं। From one and two, from one and two क्या हमें प्राप्त हुआ है, h minus k is equal to one, h minus k is equal to one और h plus k is equal to minus three. तो यहाँ पर माइनस के प्लस के कैंसिल हो जाएगा, एच एच टू एच हो जाएगा, one minus three minus two हो जाएगा, टू से टू वन टाइम में कैंसिल, यानी एच is equal to क्या हो गया हमें माइनस वन। तो <coughs> एच का वैल्यू को हम इक्वेशन वन में पुट करते हैं। फ्रॉम इक्वेशन वन एच की जगह minus one minus k is equal to one one, तो यहाँ माइनस वन, इस वन को इधर लाएंगे, minus one is equal to plus k, यानी minus two is equal to k, यानी k is equal to minus two. अब हम यहाँ पर एक्स डैश और वाई डैश का वैल्यू निकाल लेंगे। यहाँ पर एक्स बराबर एक्स डैश प्लस एच, तो एक्स डैश बराबर क्या हो जाएगा x minus h, x dash बराबर एक्स माइनस एच, यानी कि एक्स या एच का वैल्यू माइनस वन, तो एक्स माइनस माइनस वन यानी एक्स प्लस वन। इसी तरह से वाई डैश बराबर क्या हो जाएगा, वाई डैश बराबर यहाँ वाई डैश क्या हो जाएगा y minus k, y minus k, तो y minus के, के का वैल्यू माइनस टू है तो यानी y plus two. तो अब इसी एक्स डैश वाई डैश का मान को हम इक्वेशन तीन में पुट करेंगे तो हमारा सॉल्यूशन प्राप्त हो जाएगा। यहाँ लिख देंगे now from equation three, क्या था equation three, y dash whole square, तो वाई डैश का मान क्या निकला है y plus two, y plus two का होल स्क्वायर, फिर plus two x dash, x dash का मान क्या है x plus one, y dash का मान फिर क्या है y plus two, और फिर यहाँ माइनस एक्स डैश का स्क्वायर, एक्स डैश का मान क्या है एक्स प्लस वन, तो एक्स प्लस वन का whole square is equal to c। यही इस Differential Equation का सॉल्यूशन है। Thanks for watching.